बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का study with Swati YouTube channel पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सुपर फास्ट रिवीजन के तहत Part-2 में कुछ और एमसीक्यूज़ को लेकर के आए हैं, जो कि इस प्रकार है। प्रीवियस वीडियो में हमने इन सभी एमसीक्यूज़ को लेकर के बात की थी और कुछ अलग से चीज़ों को बताया था, तो आप इसके लिए उस सेकंड सॉरी फर्स्ट पार्ट को ज़रूर चेक करें, क्योंकि इसके बाद ये सेकंड पार्ट है और थर्ड और फोर्थ पार्ट भी आएगा, जहां पर हम कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को लेकर के बात करेंगे। तो प्रीवियस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट परिभाषाएं वगैरह जो आपके एग्ज़ाम में पूछी जा सकती हैं, उन सभी को लेकर के मैंने बात की थी, तो प्रीवियस वीडियो ज़रूर चेक करें। तो बढ़ते हैं हम अपने प्रश्नों की श्रृंखला में, यानी जो आपका प्रश्न नंबर 65 था वहाँ पर 64 तक की जो प्रश्न थे वो हमने कंप्लीट करा दिए थे और उसमें हमने कई सारी विधियों के बारे में बात की थी। अलग-अलग जो भी विधियां हैं उनसे कैसे प्रश्न पूछ सकता है आपके एग्ज़ाम में, तो हमने प्रीवियस वीडियो में ये जाना था। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आगे के कुछ क्वेश्चन देखते हैं। जैसे यहाँ पर हमारा हो गया था वृद्धि का अर्थ, ठीक है, और विकास का अर्थ, इन सभी के बारे में जाना था। आगे कुछ देख लेते हैं। जैसे दिया है मानव अभिवृद्धि एवं विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हो सकते हैं। तो कारक आप सभी को पता होगा, वंशानुक्रम, जैविक कारक, पर्यावरणीय कारक, शारीरिक कारक, अन्य कारक में जैसे बुद्धि, लिंग भेद, पोषण, वातावरण, प्रजाति और आर्थिक स्थिति, ये सभी जो हैं मानव अभिवृद्धि या वृद्धि को प्रभावित करते हैं, साथ ही विकास को भी, चाहे वह शारीरिक विकास हो, मानसिक या संवेगात्मक विकास, इन सभी का असर जो है इन प्रभावों का पड़ता है। 66 नंबर का क्वेश्चन है, विकास में परिवर्तन के प्रकार। ये पूछ सकता है विकास में परिवर्तन के कितने प्रकार हैं, तो 4 प्रकार हैं। पहला है अनुपात में परिवर्तन, दूसरा है आकार में परिवर्तन, तीसरा है पुराने लक्षणों का लोप और चौथा है नए लक्षणों को ग्रहण करना। प्रश्न आपसे दे सकते हैं, इसमें से 2 या 3 करके, उपरोक्त सभी करके दे सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप ध्या-, ध्यान रखना कि विकास में जो परिवर्तन होंगे वो 4 प्रकार से, इन चारों प्रकारों को मैंने बता दिया। आगे देख लेते हैं। अब आया हमारा बाल विकास यानी चाइल्डहुड। बाल विकास का प्रारंभ कब से होता है, तो बाल विकास का जो प्रारंभ हो जाता है वो गर्भावस्था से होगा। आगे दिया है बाल्यावस्था कहलाती है, कौन सी अवस्था बाल्यावस्था कहलाएगी, तो शैशवावस्था एवं किशोरावस्था के मध्य की जो अवस्था होती है यानी बीच की, वह हमारी बाल्यावस्था कहलाती है। आगे देख लेते हैं, किस अवस्था को जीवन का अनोखा काल कहा जाता है, तो बाल्यावस्था को जीवन का अनोखा काल कहा जाता है। प्रश्न आपसे ऐसे सीधा-सीधा पूछ सकता है, या फिर ऐसे भी पूछ सकता है कि जीवन का अनोखा काल या कथन किसने कहा है? तो कोल एवं ब्रूस ने इसे जीवन का अनोखा काल कहा है। या फिर बाल्यावस्था को हम अनोखा काल किस काल को कहा जाएगा? तो बाल्यावस्था को हम जीवन का अनोखा काल कहेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं। फिर अगला है हमारा निर्माण, निर्माणी काल कहा जाता है। तो बाल्यावस्था को निर्माणी काल भी कहते हैं। ये भी प्रश्न पूछ सकता है कि निर्माणी काल कहा किसे जाता है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या युवावस्था? तो आप लगा सकते हैं बाल्यावस्था। इसमें व्यक्तित्व निर्माण होता है, व्यक्तित्व विकास का निर्माण होता है बालक का, इसीलिए इसे निर्माणी काल कहा जाता है। फिर नेक्स्ट है, किस अवस्था को मिथ्या परिपक्वता की अवस्था कहा जाता है? तो बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता की अवस्था कहा जाता है। प्रश्न आपका ऐसे भी पूछ सकता है कि मिथ्या परिपक्वता परिपक्वता का काल कहा है, किसने कहा है? रॉस ने, या फिर अलग-अलग अपना ऑथर दे सकते हैं, गाथा ने दिया है, या फिर कह सकते हैं कॉलबर्न ने। तो इस तरह से आप बता सकते हैं कि मिथ्या परिपक्वता का जो काल है वह रॉस ने कहा है। इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखेंगे। जितनी भी यहाँ पर इम्पोर्टेंट चीज़ें बाल्यावस्था से बताई जा रही हैं, आप इनको ध्यान में ज़रूर रखिएगा। फिर किलपैट्रिक ने भी कुछ बताया है कि बाल्यावस्था को प्रतिद्वंद प्रतिद्वंदता का काल भी माना जाता है। प्रश्न ऐसे पूछ सकता है कि प्रतिद्वंदता का काल किस अवस्था को माना जा सकता है? बाल्यावस्था, किशोरावस्था, शैशवावस्था? तो आपका आंसर बाल्यावस्था होगा। और ये भी पूछ सकता है कि बाल्यावस्था को प्रतिद्वंदता का काल किसने माना है? रॉस ने, किलपैट्रिक, कुप्पुस्वामी या क्रो एंड क्रो? तो आप करेक्ट आंसर किलपैट्रिक लगाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं। फिर आपसे प्रश्न पूछ सकता है, बाल्यावस्था में अनेक अनोखो अन, अनेक अनोखे परिवर्तन देखे जा सकते हैं, तो यह परिभाषा किसने दी है? तो यह कुप्पुस्वामी ने दी है। जो भी इम्पोर्टेंट आपकी डेफिनेशंस हैं उनको मैंने बता दिया है। क्वेश्चन कैसे भी घुमा कर पूछे आप उसका आंसर लगा सकेंगे। फिर आगे दिया है कि इस अवस्था में जिज्ञासा की प्रबलता अधिक होती है। कई बार प्रश्न पूछा है आपके एग्जाम में कि जिज्ञासा की प्रबलता अधिक होती है किस अवस्था में? बाल्यावस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था? तो आप करेक्ट आंसर बाल्यावस्था में लगाएंगे। इस अवस्था की अन्य भी विशेषताएं हैं जिनसे प्रश्न पूछ सकता है, जैसे अनुकरण की प्रवृत्ति किस अवस्था में पाई जाती है, या प्रश्न पूछ सकता है तो आप बाल्यावस्था बता सकते हैं। या फिर ये पूछ सकता है कि किस किस सॉरी आप ये भी ये भी प्रश्न पूछ सकता है कि किस अवस्था में या उम्र में चोरी करना, झूठ बोलने की प्रवृत्ति पड़ जाती है, तो वह है आपका बाल्यावस्था। तो इस तरह से भी प्रश्न पूछ सकते हैं, इसीलिए मैंने अन्य चीज़ों को भी यहाँ मेंशन कर दिया है। आगे कुछ और चीज़ों को हम देख लेते हैं, जैसे यहाँ पर प्रारंभिक विद्यालय की आयु, ये भी प्रश्न पूछ सकता है कि प्रारंभिक विद्यालय की आयु किस अवस्था को कहा जाता है, तो यह है आपकी बाल्यावस्था। नेक्स्ट है बाल्यावस्था का वर्गीकरण है कितने भागों में, तो आप दो भागों में बताएंगे। ऑप्शन में एक, दो, चार, पाँच ऐसे करके दे देगा। तो बाल्यावस्था का वर्गीकरण दो भागों में है, जो कि पूर्व या प्रारंभिक बाल्यावस्था माना जाता है, जिसकी आयु है छः से नौ वर्ष, और उत्तर बाल्यावस्था नौ से बारह वर्ष। तो इस तरह से जो बाल्यावस्था की आयु प्रारंभ होती है, अलग-अलग मनोवैज्ञानिक ने अलग-अलग दी है, लेकिन जो मेन है वो छः से नौ पूर्व और नौ से बारह जो है वो उत्तर बाल्यावस्था कहलाएगी। यहाँ से भी प्रश्न कई सारे बन सकते हैं, तो आप इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। अगला देख लेते हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा सेवेंटी सेवन नंबर का, प्राक या टोली की अवस्था किस अवस्था को माना जाता है, तो पूर्व प्रारंभिक, पूर्व या प्रारंभिक बाल्यावस्था को टोली की अवस्था या समूह की अवस्था माना जाता है। ठीक है, उसके बाद ये ध्यान रखिएगा, ये पूर्व बाल्यावस्था को माना जाता है। आप उत्तर बाल्यावस्था भी दिया होगा आपके ऑप्शन में, वो मत टिक करिएगा। जबकि दूसरे में दिया है गिरोह या गैंग की अवस्था मानी जाती है, तो वह जो है वो उत्तर अवस्था, उत्तर बाल्यावस्था में मानी जाती है। पूर्व बाल्यावस्था में टोली की अवस्था और गिरोह की अवस्था उत्तर बाल्यावस्था मानी जाती है। फिर प्रश्न कुछ और भी पूछ सकता है, छः वर्ष से बारह वर्ष की अवस्था कौन सी कहलाएगी, तो यह बाल्यावस्था मानी जाती है। ऑफिशियली आपकी कई सारे ऑथर्स ने अलग-अलग दी है, लेकिन छः से छः वर्ष से बारह वर्ष की अवस्था बाल्यावस्था मानी जाएगी। आगे देखते हैं, फिर आगे यहाँ पर दिया है कि छः से नौ वर्ष तक की जो विकास की गति होती है बालक में वो तेज होती है, नौ से बारह के बीच में धीमी हो जाती है। इस तरह से अगर हम बात करें बाल्यावस्था के जो दो भाग हैं, पहले में छः से नौ और दूसरे में नौ से बारह। प्रथम भाग में विकास की जो गति होगी वो तेज होगी, फिर मंद पड़ जाएगी, फिर बढ़ेगी, फिर मंद। तो इस तरह से विकास की जो गति है वो कभी धीमी तो कभी तेज होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ गया, मस्तिष्क मस्त मस्तिष्का अधोमुखी विकास का नियम। प्रश्न आपसे पूछ सकता है कि मस्तिष्का अधोमुखी विकास का नियम है, क्या नियम है इसमें, क्या नियम आता है, तो इसका यह नियम है कि यह नियम शारीरिक विकास की दिशा को निर्देशित करता है। प्रश्न में ये पूछ सकता है कि शारीरिक विकास की दिशा को निर्देशित करता है, तो ऑप्शन में ये भी रहेगा, अदर भी ऑप्शन रहेंगे, तो आप ध्यान रखना मस्तिष्कावधोमुखी विकास का नियम। फिर प्रश्न कुछ इस तरह से पूछ सकता है कि मस्तिष्कावधोमुखी विकास का नियम क्या कहता है, इस नियम के अनुसार क्या चीज़ें हैं। तो इसमें पहले सिर के भाग और फिर क्रमशः धड़, हाथ और पैरों का विकास होता है। सबसे पहले सिर, फिर धड़, फिर हाथ और पैरों का विकास होगा। प्रश्न ये पूछ सकता है पहले सिर के भाग और फिर क्रमशः धड़, हाथों और पैरों का विकास होता है, यह किस विकास के नियम में आएगा? तो यह मस्तिष्काधोमुखी विकास के नियम में आएगा। उत्तर में आपका मस्तिष्काधोमुखी विकास लिखा होगा, ठीक है, तो आप इस तरह से भी इसे पढ़ सकते हैं। फिर आगे दिया है विकास चक्र के नियम हैं, कितने हैं? तो विकास चक्र के चार नियम हैं। पहला, पहले में तेजी से विकास होगा, फिर धीमा हो जाएगा, फिर पुनः तेज, फिर पुनः धीमा। तो इस तरह से विकास के जो है वो चार नियम हैं। नियम की संख्या पूछ सकता है, तो इसलिए मैंने चारों को बता दिया है। फिर यहाँ पर कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। फिर आगे दिया है हरलॉक के अनुसार विकास लय, लयात्मक होता है, नियमित नहीं। ये आपकी परिभाषा पूछ सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पर लिख दी है, ये हरलॉक ने बताई है। थॉमसन ने क्या बताया है, मानव शरीर, शरीर एक समग्र के रूप में विकास नहीं करता, ना ही सभी दिशाओं में एक साथ विकसित होता है। ये आपकी परिभाषा दे देगा और पूछेगा यह किसने दी है, तो यह थॉमसन ने दी है। उसके बाद क्रो एंड क्रो की भी परिभाषा इंपॉर्टेंट है, उसे भी हम देख लेते हैं। क्रो एंड क्रो ने क्या कहा कि बाल्यावस्था में संवेगों में निरंतर परिवर्तन होता रहता है। पूछ लेगा किस अवस्था में संवेगों में निरंतर परिवर्तन होता रहता है, बाल्यावस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था, तो आप आंसर में बाल्यावस्था लगाएंगे। या फिर स्टेटमेंट ही पूछ लेगा कि बाल्यावस्था में संवेगों में निरंतर परिवर्तन होता रहता है, यह किसने कहा है, तो यह क्रो एंड क्रो ने बताया है। फिर अगला है बाल्यावस्था में बालकों में छः वर्ष तक की उम्र में कितने संवेगों का विकास हो जाता है, इस तरह से आपके प्रश्न में पूछ सकता है। तो आठ प्रकार के जो मेन संवेग हैं उनका विकास हो जाता है। तो इसमें पहला है खुशी, दुख, क्रोध, डर, उत्सुकता, ईर्ष्या, जलन और अनुराग। तो इस तरह से बाल्यावस्था में बालकों में छः वर्ष तक की उम्र में आठ प्रकार के संवेगों का विकास हो जाता है। अगला प्रश्न बनेगा बाल्यावस्था में असामाजिक व्यवहार हैं कितने हैं, तो बाल्यावस्था में असामाजिक व्यवहारों की संख्या जो है वो चार है। पूछ सकता है कितने असामाजिक प्रकार के व्यवहार देखने को मिलते हैं बाल्यावस्था में, तो चार। अहम भाव यानी यह मेरा है या यह चीज़ मेरी है, ऐसे बच्चों में होता नहीं, ये मेरा खिलौना है, ये मेरा कपड़ा है, तो इसमें अहम भाव देखने को मिलते हैं। आक्रामकता मतलब कहीं ना कहीं एक गुस्सा या लड़ाई झगड़ा की प्रवृत्ति देखने को मिलती है। पूर्वाग्रह यानी हीन भावना, ठीक है।
जलन टाइप की या गुस्सा टाइप का हो सकता है। लिंग विरोध में जैसे मेल और फीमेल की चीज़ें आ जाएंगी। तो इस तरह से बाल्यावस्था में असामाजिक व्यवहार हमारे चार प्रकार के देखने को मिलते हैं। प्रश्न कैसे भी पूछे, या तो प्रकार दे देगा उसमें से पूछ सकता है, या तो आपसे पूछ सकता है संख्या। उसके बाद जो नई चीज़ आई वो है किशोरावस्था यानी एडोलेसेंस। किशोरावस्था शब्द लैटिन भाषा के एडोलेसेंस शब्द का हिंदी रूपांतरण है, या कह सकते हैं कि जो लैटिन भाषा का शब्द है, पूछ सकता है आपके एग्जाम में, किशोरावस्था शब्द लैटिन भाषा के किस शब्द से बना है, तो एडोलेसेंस शब्द से बना है। फिर पूछेगा कि एडोलेसेंस शब्द का अर्थ है क्या है, तो एडोलेसेंस शब्द का जो शाब्दिक अर्थ है वृद्धि या परिपक्वता से लगाया जाता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद आएगा परिपक्वता की अवस्था मानी जाती है। पूछ लेगा आपसे प्रश्न, किस अवस्था को परिपक्वता की अवस्था माना जाता है, युवा अवस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था या शैशवावस्था। तो आप युवावस्था और किशोरावस्था में ही कंफ्यूज होंगे। तो परिपक्वता की जो अवस्था होती है वह किशोरावस्था मानी जाती है। सामान्यतः 12 वर्ष से 18 वर्ष की जो अवस्था होती है वह किशोरावस्था कहलाती है, मेनली जो होती है। वैसे तो जो किशोरावस्था है अलग-अलग ऑथर्स ने अपनी अलग-अलग जो अवस्थाएं उनको बताया है, लेकिन जो ऑफिशियल है वह 12 वर्ष से 18 वर्ष की अवस्था किशोरावस्था मानी जाती है। फिर पूछ सकता है किस अवस्था को तनाव एवं संघर्ष ए, तूफ, तनाव एवं संघर्ष, तनाव एवं तूफान की अवस्था कहा जाता है। तो किशोरावस्था को हम तनाव, संघर्ष और तनाव तूफान की अवस्था कहते हैं। प्रश्न में ये भी पूछ सकता है कि यह परिभाषा किसने दी है, तो यह परिभाषा जो है वो स्टेनले हॉल ने दी है। स्टेनले हॉल की अभी कुछ परिभाषाएं हम देख लेंगे, पहले यहाँ पर जो चीज़ें हैं उनको हम देख लेते हैं। फिर आपका प्रश्न पूछ सकता है एडोलेसेंस पुस्तक के लेखक हैं, किसने लिखी है एडोलेसेंस पुस्तक, तो स्टेनले हॉल ने। परिभाषा जो बताई वो आप ध्यान रखिएगा। फिर चाइल्डहुड एंड सोसाइटी बुक के लेखक हैं कौन है, तो यहाँ पर दिया है एरिक एच एरिक्सन, ठीक है, इन्होंने ही चाइल्डहुड एंड सोसाइटी बुक लिखी है। ज़्यादातर एरिक्सन लिखकर आएगा आपके ऑप्शन में, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, या फिर पूरा नाम देगा तो एरिक एच एरिक्सन करके देगा, या फिर पूछ सकता है यहाँ पर चाइल्डहुड एंड सोसाइटी जो बुक है उसके लेखक एरिक्सन है, इन्होंने यह बुक कब लिखी, तो 1950 में इन्होंने यह बुक लिखी थी। आगे कुछ और चीज़ें देख लेते हैं।
आगे दिया है किशोरावस्था की अवस्थाएं हैं। पूछ सकता है कि कितनी अवस्थाएं हैं, तो दो अवस्थाएं हैं। पहली कौन सी अवस्था है? पहली पूर्व किशोरावस्था, जिसमें तेरह से सोलह वर्ष की अवस्था को माना जाता है। उत्तर किशोरावस्था सत्रह से इक्कीस वर्ष मानी जाती है। तो ज़्यादातर बुक्स में यही अवस्थाएं मेन हैं, हर जगह सर्च करने पर यही अवस्थाएं दिखी हैं। तो प्रश्न कुछ इस तरह से पूछ सकता है, तेरह से तेरह वर्ष से सोलह वर्ष की अवस्था आ, किस अवस्था के अंतर्गत आएगा? पूर्व किशोरावस्था, उत्तर किशोरावस्था, पूर्व शैशवावस्था। तो इस तरह से यहाँ पर आपका जो उत्तर आएगा वह हो जाएगा पूर्व किशोरावस्था। इसी तरह से उत्तर किशोरावस्था के बारे में भी प्रश्न कर सकता है। तो इन दोनों अवस्थाओं को आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम कुछ और प्रश्नों की तरफ से। अन्य नाम क्या है? परिवर्तन की अवस्था। पूछ लेगा परिवर्तन की अवस्था किस अवस्था को माना जाता है, तो किशोरावस्था को परिवर्तन की अवस्था माना जाता है। संक्रांति काल की अवस्था किस अवस्था को माना जाता है, यह पूछ सकता है। तो किशोरावस्था को संक्रांति काल की अवस्था माना जाता है। आगे बढ़ते हैं, फिर पूछ सकता है शैशवावस्था की पुनरावृत्ति। कई बार ये प्रश्न में यूपी टेट में भी पूछा गया है कि शैशवावस्था की पुनरावृत्ति की कौन सी अवस्था है, तो किशोरावस्था जो है वो शैशवावस्था की पुनरावृत्ति है। इसमें भी संवेग वैसे ही पाए जाते हैं जैसा कि आपके शैशवावस्था में चीज़ें देखने को मिलती हैं। या फिर प्रश्न कुछ ऐसे पूछ सकता है कि शैशवावस्था की पुनरावृत्ति की अवस्था किसने कहा है, तो यह रॉस महोदय ने कहा है। आप इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा कि पुनरावृत्ति की अवस्था रॉस ने कहा है। फिर वया संधि के बाद की अवस्था है या किसने माना है, तो आई जनेक ने यह कहा है वया संधि के बाद की अवस्था जो है वह किशोरावस्था है। तो इस तरह से पूछ सकता है कि वया संधि के बाद की अवस्था किस अवस्था को कहा जाता है, तो आप किशोरावस्था बताएंगे। या फिर वया संधि के बाद की अवस्था किशोरावस्था है, यह किसका कथन है, तो यह आइजेनिक आइजनेक का कथन है। फिर आएगा व्यवसाय चुनने की अवस्था किस अवस्था को माना जाता है, किशोरावस्था, युवावस्था, प्रौढ़ावस्था या बाल्यावस्था। बाल्यावस्था तो नहीं देगा, कंफ्यूज करने वाली ही अवस्थाएं इसमें देगा। तो आप ध्यान रखना व्यवसाय चुनने की अवस्था किशोरावस्था होती है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं कुछ और प्रश्नों की तरफ। अब किशोरावस्था से संबंधित प्रमुख परिभाषा है जो इम्पोर्टेंट है, मैंने लिख दिया है। तो यहाँ पर स्टैनले हॉल ने किशोरावस्था को तनाव, दबाव और संघर्ष की अवस्था कहा है। ठीक है, इन्होंने आगे लिखा है कि इस काल में व्यक्तित्व का नया जन्म होता है। किस काल में व्यक्तित्व का नया जन्म होता है, तो किशोरावस्था में। इस तरह से ये परिभाषा आप ध्यान से पढ़ के देख लीजिएगा। और भी कुछ परिभाषाएं देख लेते हैं जिनमें पूछी जा सकती हैं।
क्रो एंड क्रो की पूछी जा सकती है, किशोर ही वर्तमान की शक्ति व भावी आशा को प्रस्तुत करता है, यह कथन किसका है? तो क्रो एंड क्रो का है। आगे देख लेते हैं कुछ और मेन परिभाषाएं। ठीक है, क्वालिटीज हैं और कुल्हन है, इनकी भी परिभाषाएं आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, फिर आया व्यक्तिगत विभिन्नता यानी इंडिविजुअल डिफरेंशियलिटी। व्यक्तिगत विभिन्नता की बात करें तो आपको पता है कभी भी दो व्यक्ति एक रूप से समान नहीं होते, उनकी आदत, उनकी चीज़ों में परिवर्तन देखने को मिलता है। यानी जनरल और स्पेसिफिक दो तरह के व्यक्ति पाए जाते हैं, इन्हीं को हम व्यक्तिगत विभिन्नता कहते हैं। यहाँ पर प्रश्न पूछ सकता है, 19वीं शताब्दी में गाल्टन ने सर्वप्रथम किसका अध्ययन किया? तो व्यक्तिगत विभिन्नताओं का इन्होंने अध्ययन किया। या फिर पूछ सकता है व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अध्ययन किस शताब्दी से किया गया, 20वीं, 18वीं, 19वीं, तो करेक्ट आंसर 19वीं हो जाएगा। या फिर व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अध्ययन उन्नीसवीं उन्नीसवीं शताब्दी में किसने किया, तो यहाँ पर आप गाल्टन को बताएंगे। तो इस तरह से कैसे भी घुमा के प्रश्न पूछे, आप अगर चीज़ों को अच्छे से पढ़े रहेंगे तो आप इसका आंसर दे सकेंगे। फिर प्रश्न पूछ सकता है 20वीं शताब्दी में जो है व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अध्ययन किसने बताया, तो यह कैटल महोदय ने 20वीं शताब्दी में बताया। 19वीं में गाल्टन और 20वीं में कैटल। फिर आगे कुछ और परिभाषाएं हैं। व्यक्ति विभिन्नता को मापने के लिए सर्वप्रथम किसने बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया, तो बिने महोदय ने सर्वप्रथम बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया। फिर है संज्ञान शब्द का प्रयोग अक्सर अधिगम और चिंतन को व्याख्यायित करने के लिए किया जाता है। पूछ सकता है किस शब्द का प्रयोग अक्सर अधिगम और चिंतन को व्याख्यायित करने के लिए किया जाता है, तो यह है संज्ञान यानी कॉग्निटिव। फिर आया नेक्स्ट हमारा 50, कॉग्नस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है, तो यह कॉग्ने, कॉग्नोसियर शब्द से हुई है। पूछ सकता है आपसे ये प्रश्न भी कि कॉग्निसी, कॉग्निस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है, तो यह लैटिन भाषा के कॉग्नोसियर से हुई है। कॉग्नोसियर का अर्थ भी पूछ सकता है कि कॉग्नोसियर का अर्थ क्या है, तो इसका अर्थ है जानना या ज्ञान। फिर अगला पूछ सकता है यह शब्द कब आया, यानी कॉग्नोसियर शब्द कब आया, तो यह पंद्रह पंद्रहवीं शताब्दी में जो है वो आया था। ठीक है, पूछ सकता है कि संज्ञानात्मक विकास के अंतर्गत हम किस चीज़ का अध्ययन करते हैं, तो विभिन्न पहलुओं का हम अध्ययन करेंगे, मानसिक, शारीरिक, संवेगात्मक, सामाजिक, नैतिक, ठीक है, सभी पहलू आ जाएंगे। फिर प्रश्न पूछ सकता है संज्ञान के विभिन्न रूप हैं, कौन-कौन से हैं, तो संज्ञान के विभिन्न स्वरूप हैं, तीन मेनली माने जाते हैं, चेतन व अचेतन, मूर्त और अमूर्त, और प्रज्ञात्मक और संकल्पनात्मक। तो ये तीन हैं संज्ञान के विविध स्वरूप। आगे देखेंगे संवेग से कुछ प्रश्न।
संवेग क्या होते हैं? इमोशंस। संवेग का अंग्रेजी रूपांतरण आप सभी जानते हैं इमोशन है। लैटिन लैटिन भाषा में इसे क्या पूछ सकते हैं? तो लैटिन भाषा को अगर हम डिफाइन करें तो इमोवर जो है वो इसका लैटिन शब्द है। पूछ सकता है कि इमोशन का लैटिन भाषा का शब्द है। ऑप्शन में आपको इस तरह से अलग-अलग जो यहाँ पर इमोवर करके लिखा है, स्पेलिंग वगैरह देख लीजिएगा, E M O V E R, दो तरीके से अलग-अलग गूगल पे और बुक्स में अलग-अलग दी हैं, लेकिन दोनों का अर्थ एक ही है, थोड़ा बहुत डिफरेंट है दोनों में, ठीक है। तो इमोवर का अर्थ होता है उत्तेजित उत्तेजित करना, ठीक है। पूछ सकता है इमोवर का क्या अर्थ है, तो इमोवर का अर्थ है उत्तेजित करना या एक्साइटमेंट होती है, या आउट या टू मूव करना, ठीक है। तो इस तरह से कुछ भी पूछे तो आप बता सकते हैं उसका आंसर। ज़्यादातर तो यही पूछेगा कि इमोवर का अर्थ है, हिंदी में ही पूछेगा उत्तेजित करना, ठीक है। एक्साइट करके भी लिख सकता है या फिर टू मूव लिख सकता है या फिर आउट भी लिख सकता है। तो ये चारों आप ध्यान में रखिएगा। पहला उत्तेजित, उत्तेजित नहीं उत्तेजित, ठीक है, गलती से बोल दिया। एक्साइट, फिर आउट, फिर टू मूव, तो इस तरह से हो जाएंगी चीज़ें। फिर आया मूल प्रवृत्तियाँ। पूछ सकता है कि मूल प्रवृत्तियाँ कितनी पाई जाती हैं, तो मूल प्रवृत्तियाँ चौदह प्रकार की होती हैं जो कि मैकडूगल महोदय ने बताई है। तो इससे भी काफ़ी प्रश्न पूछ सकता है। अभी हम चौदह मूल प्रवृत्तियाँ भी देख लेते हैं, उससे पहले नैतिक विकास से भी कुछ हम चीज़ें देख लेते हैं। नैतिक विकास यानी मोरल डेवलपमेंट की बात करें तो पूछ सकता है मोरल शब्द लैटिन भाषा के किस शब्द से निकला है, तो यह मोरेस से निकला है। किससे निकला है? लैटिन भाषा के मोरेस से निकला है। पूछ सकता है मोरेस का तात्पर्य क्या है, तो मोरेस का तात्पर्य होता है रीति या रिवाज, या जिसे आप कस्टम कहते हैं, या लोक रीति यानी फोकवेस। तो इस तरह से मोरेस के कई सारे अर्थ हैं, तो इसमें से आप इन अर्थों को ध्यान में रखिएगा। और नैतिक विकास में मोरस शब्द लैटिन भाषा के मोरस शब्द से बना है मोरल, ठीक है। तो इस तरह से ये इतनी सारी चीज़ें थी। तो आगे देख लेते हैं हम परिभाषाएं, संवेग के प्रकार। संवेग के प्रकार जो होते हैं वो अनेक होते हैं। मैकडूगल ने संवेग के चौदह प्रकार बताए हैं। किसने चौदह प्रकार के संवेग बताए हैं? तो आपका उत्तर होगा मैकडूगल ने चौदह प्रकार के संवेग बताए हैं। तो यहाँ से यहाँ तक यानी क्रोध, भय, घृणा, वात्सल्य, करुणा, कामुकता, आश्चर्य, आत्महीनता, आत्मस्वाभिमान, एकी, एकाकीपन, भूख, अधिकार, कृतिभाव, आमोद आदि ये जो हैं चौदह प्रकार के संवेग हैं जो कि मैकडूगल महोदय ने बताए हैं। तो इतनी चीज़ें जो थी वो मैंने बता दी आपको। और यहाँ पर एक चीज़ और पूछ सकता है कि द्वेष से संबंधित संवेग कौन-कौन से हैं। द्वेष मतलब जो ईर्ष्या, जो जलन उत्पन्न करे, तो भय, कायरता, घृणा, क्रोध, ईर्ष्या, जलन, गर्व, अभिमान ये होंगे। ठीक है, इसके अलावा आश्चर्य और शोक भी कुछ अतिरिक्त नैसर्गिक संवेग होते हैं। पूछ सकता है नैसर्गिक नैसर्गिक संवेग कौन से होते हैं, तो नैसर्गिक संवेग जो होते हैं आश्चर्य और शोक के अंतर्गत आते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आज के इस वीडियो में हम पार्ट टू में रुकेंगे। इसके नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ होंगे। आज रात तक की हो सकता है एक या दो फिर वीडियो हम अपलोड कर दें सोने से पहले, तो आप उस वीडियो को भी पढ़ करके जाइएगा। काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन मिलेंगे बुद्धि से और आपका अधिगम और व्यक्तित्व से। ठीक है, तो उस वीडियो को हम जल्द ही लाएंगे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए पार्ट के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friends, keep watching and share to others.